वजन बढ़ाने के डर से अगर आप घी से दूरी बनाते हैं तो हो जाएए सावधान क्योंकि इससे पढ़ सकता है आपकी सेहत पर असर आम लोगों की यही सोच होती है कि घी से सिर्फ वजन बढ़ता है लेकिन असल में गाई का घी किसे अमरिद से कम नहीं होता आई आपको बताते हैं घी खाने के वो चमतकारी फाइदे जिससे आप हमेशा जवाब बने रहेंगे कम होता है वजन गाई के देसे घी में कॉंजुकेटरि लिनोलिक एसिट पाया जाता है ये तत्व शरीर का वजन कम करने में बड़ी भूमिका निभाता है देसी घी शरीर के जम्मे हुए जिद्धी फैट को घटाने में मदद करता है और मेटाबॉलिजम तेज करता है उचित मात्रा में घी का सेवन वजन बढ़ाता नहीं बलकी कम करता है दुरिस्त होता है पाचल देसी घी में बाइट्रिक एसिड काफी मात्र में पाये जाता है घी में इन तत्व की मौजदगी की वज़े से पेट हमेशा दुरिस्त रहता है अलुवेट के हिसाब से देसी घी पित का नाश करता है घी ना सिर्फ कब से बचाता है बलकि शरीर से टॉक्सिक एलिमेंट्स यानी हनिकारक तत्वों को भी पहा निकालता है हिर्दे के लिए गुनकारी हिर्दे की धमनियां की रुकावट होने से हिर्दे की बिमारी होती है देसी घी में पाये जाने वाला विटामिन हिर्दे के धमनियों को रुकावट से बचाता है देसी घी शरीर में बैट केलिस्ट्रोल को घटाता है और गुट केलिस्ट्रोल के स्थर को बढ़ा कर शरीर में संतुलन सापित करता है हड्या होती है मजबूत देसी घी में एंटी कैंसर एंटी वारल गुण होते हैं बच्चे भूरे या जवान सभी के लिए देसी घी का सेवन फाइदे मन माना जाता है इसमें पाई जाने वाले विटामिन और पोशक ततो हड्यों को मजबूत बनाते हैं और रोग प्रतिरोधक शमता बढ़ाते हैं सिर्दत होता है दूर माईग्रेन में आमतोर पर सिर के आदे हिस्से में दर्द होता है और सिर्दर्द के वक्त उल्टी भी आ सकती है इस समस्य से बचने के लिए गाई का घी फाइदे मंद है दो बुन्द गाई का देसी घी नाग में सुभे शाम डालने से माईग्रेन का दर्द ठीक हो जाता है निउस एक्सप्रेस की रिपोर्ट